जय हिंद दोस्तों, आज की हमारी वीडियो bsc agriculture के 1st semester के soil science की है। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे मृदा के भौतिक गुण यानी Physical Properties of Soil. तो दोस्तों जो सॉइल की प्रॉपर्टीज हैं वो सात हैं। तो पहले हम इन पे एक नज़र डाल लेते हैं, उसके बाद हम इन पे सभी पे एक एक करके बहुत अच्छे से चर्चा कर लेंगे। तो जो इसकी पहली प्रॉपर्टी है वो है दोस्तों मृदा कणाकार यानी soil texture. फिर है मृदा की संरचना यानी soil structure, मृदा का घनत्व यानी soil density, रन्ध्रावकाश यानी porosity, मृदा तापमान यानी soil temperature, मृदा रंग यानी soil colour और लास्ट है हमारी मृदा जल यानी soil water. तो दोस्तों ये जो Topic हैं ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, यानी जो मृदा के भौतिक गुण वाला जो Topic है दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि दोस्तों हर एक साल इस वाले Topic से दोस्तों क्वेश्चन आते ही हैं, तो इसलिए आप इसको बहुत ध्यान से और बहुत बारीकी से पढ़ना और हम जो आपको बता रहे हैं उसको आप नोट करते रहना ताकि आपको याद रहे। तो दोस्तों सबसे पहले इसकी जो पहली प्रॉपर्टी है मृदा कणाकार यानी soil texture, उससे ही शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों किसी मृदा में क्ले, सिल्ट और बालू के अनुपात को मृदा कणाकार कहते हैं। यानी दोस्तों कहने का मतलब ये है कि जो आपकी सॉइल है उसमें जो क्ले और सिल्ट और जो बालू का अनुपात है दोस्तों वही होता है soil texture. इसको और अच्छे समझने के लिए एक एग्जाम्पल से इसको दोस्तों समझो। जैसे दोस्तों आपने सॉइल को लिया, सॉइल को लेने के बाद आपने किसी लेंस से या माइक्रोस्कोप से इसको देखा, आपने उसमें क्या देखा कि जो आपके क्ले पार्टिकल हैं, क्योंकि दोस्तों जो सॉइल होती है बहुत सारे पार्टिकल से मिलकर बनी होती है, जिसमें जो पार्टिकल होते हैं दोस्तों वो होते हैं क्ले, सिल्ट और बालू। दोस्तों जब आपने इसको चेक किया माइक्रोस्कोप से या किसी अदर लेंस से, तो आपने देखा जो क्ले पार्टिकल हैं सॉइल में वो दोस्तों बीस परसेंट हैं, ठीक। और इसके बाद जो आपके सिल्ट पार्टिकल हैं वो दोस्तों आपके तीस परसेंट हैं, और आपकी जो बालू है सॉइल में दोस्तों वो है आपकी पचास परसेंट। तो दोस्तों ये जो परसेंट है इसी को हम बोलेंगे soil texture, यानी किसी सॉइल में मौजूद क्ले, सिल्ट और बालू के अनुपात या परसेंट को ही दोस्तों soil texture कहा जाता है। दोस्तों अब देख लेते हैं कि जो सॉइल के कण होते हैं वो कितने होते हैं। तो दोस्तों international society of soil science ने मृदा के इन तीन कणों को चार भागों में बांटा है। अब दोस्तों आप ये सोचेंगे कि अगर तीन कण हैं तो उसको चार भागों में कैसे बांट दिया? तो दोस्तों जो बालू है उसको दो भागों में बांट दिया है, पहली है महीन बालू और फिर है मोटी बालू। दोस्तों ये जो चारों कण हैं दोस्तों इनके हम साइज को समझ लेते हैं, तो ये इम्पोर्टेंट भी है, इसलिए इसका जो साइज है दोस्तों ये नोट कर लेना आप। दोस्तों पहला है क्ले। तो जो क्ले के जो कण होते हैं उसका साइज होता है दोस्तों zero point zero zero two M M से कम। उसके बाद दोस्तों आता है सिल्ट।
दोस्तों सिल्ट का साइज होता है जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो से जीरो पॉइंट जीरो दो एम एम तक। दोस्तों अभी आप डाटा देख देखकर घबराना नहीं, क्योंकि ये जो डाटा है हम आपको एक ट्रिक से बता देंगे कि इसको आपको याद कैसे करना है। फिर है दोस्तों महीन बालू। तो दोस्तों जो महीन बालू है उसका साइज होता है जीरो पॉइंट जीरो टू से लेकर जीरो पॉइंट टू एम एम तक। फिर लास्ट में हमारी आती है दोस्तों मोटी बालू। तो ये जो मोटी बालू होती है उसका साइज होता है जीरो पॉइंट टू से टू एम एम तक। दोस्तों अब हम आपको ये बता देते हैं कि आप इसको याद कैसे रख सकते हैं। तो दोस्तों इसको याद रखने के लिए आपको कुछ नहीं करना, बस किसी एक पार्टिकल के साइज को याद रख लेना है। जैसे मान लो आपने क्ले का साइज याद कर लिया, क्ले का साइज अगर मान लो जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो एम एम है तो उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, बस एक जीरो नीचे कम करके लिखते चले जाना है। जैसे इसको नए पेज पर समझो दोस्तों, जो आपके दोस्तों क्ले पार्टिकल हैं उसका साइज हम आपको बता ही चुके हैं, वो है दोस्तों जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो एम एम से कम। ठीक दोस्तों, अब आपको कुछ नहीं करना, जितनी भी नीचे के जो कण हैं दोस्तों, जैसे आपका सिल्ट हो गई, आपकी महीन बालू हो गई और आपकी मोटी बालू हो गई दोस्तों, अगर इनका साइज निकालना है तो कुछ नहीं करना, इसको ऐसे ही उतार देना है जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो से। उसके बाद में दोस्तों एक जीरो इसमें से कम कर दो तो जीरो पॉइंट जीरो और इसके बाद में दो एम एम दोस्तों ये आ जाएगी। फिर अगर नीचे इसका आएगा दोस्तों तो एक जीरो और कम कर दो, यानी जीरो पॉइंट जीरो तो दोस्तों ये ऐसे ही आ जाएगा टू, और इसमें से एक जीरो दोस्तों कम कर दो, ये आ जाएगा दोस्तों आपका जीरो पॉइंट टू। उसके बाद में दोस्तों इसको ऐसे लिख दो जीरो पॉइंट टू, एक जीरो और हटाओ दोस्तों दो रह जाएगा दो एम एम। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। अगर आप ऐसे ही अगर याद कर पाए नॉर्मली तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट दोस्तों हम देख लेते हैं, ये तो आपका हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों आपका एक मिनट दोस्तों, फिर है कि मृदा का जो कणाकार यानी जो टेक्सचर होता है उसको निकालते कैसे हैं। तो दोस्तों मृदा का जो कणाकार यानी जो टेक्सचर है वो भार और आयतन दोनों के आधार पर निकाला जाता है। दोस्तों भार को मास कहते हैं और आयतन को वॉल्यूम इंग्लिश में कहते हैं। तो ये जो मास और वॉल्यूम दोनों से निकाला जाता है, लेकिन सबसे अच्छा जो कणाकार निकलता है दोस्तों वो भार के आधार पर निकलता है। सबसे अच्छा भार के आधार पर क्यों निकलता है तो इसको अभी हम आगे आपको बताएंगे दोस्तों। पहले हम ये देख लेते हैं कि भार के आधार पर कणाकार निकालते कहते हैं कैसे हैं दोस्तों। तो इसके लिए आपको चार छलनी की आवश्यकता होगी। दोस्तों छलनी तो आप सभी समझते होंगे, छलनी क्या होती है, गोल बर्तन होती है जिसमें दोनों चारों लंग इसकी बाउंड्री होती है और बीच में जाली लगी होती है दोस्तों, उसको छलनी कहते हैं और आप सभी ने छलनी को देखा होगा। तो दोस्तों आपको चार छलनी लेनी है। चार छलनी कौन सी लेनी है तो दोस्तों अलग अलग साइज की आपको लेनी है।
जो अभी हम अभी आपको आगे बताएंगे। तो दोस्तों आपको सबसे पहले मृदा को लेकर सुखा लेना है, उसके बाद छलनी का उपयोग करना है। दोस्तों हमने आपको बताया था कि आपको चार छलनी लेनी है, तो उसमें सबसे पहले आपको दोस्तों छलनी लेनी है टेक्सचर निकालने के लिए। वो पहली छलनी का दोस्तों साइज होना चाहिए, वो होना चाहिए दोस्तों दो पॉइंट जीरो एम एम, यानी दो एम एम। किस छलनी के साइज का मतलब दोस्तों ये है कि जो आपकी छलनी है उसके अंदर जो दोस्तों जाली लगी होती है, उस जाली का जो साइज होना चाहिए दोस्तों वो होना चाहिए दो एम एम का। और अब आपको कुछ नहीं करना, वो जो आपने छलनी ली है दोस्तों उसमें जिस सॉइल से सॉइल में सॉइल का आप टेक्सचर निकालना चाह रहे हैं उस सॉइल को लेकर दोस्तों छलनी में डाल देना है। जैसे ही आप इसको छलनी में डाल के हिलाएंगे दोस्तों तो क्या होगा, इस छलनी से दोस्तों, इसको नए पेज में समझो, जैसे ही आप इसमें सॉइल डाल के छलनी को हिलाएंगे तो इससे क्या होगा दोस्तों, जो सॉइल दो एम एम से दोस्तों दो एम एम की है दोस्तों और उससे बड़ी है वो तो दोस्तों इसी में रह जाएगी, क्योंकि जो चलनी सॉरी जो छलनी का जो साइज है दोस्तों वो दो एम एम है। तो दो एम एम से जो बड़ा साइज का कोई भी चीज़ है दोस्तों वो छलनी के अंदर ही रह जाएगी और दो एम एम से उससे छोटी जो भी वस्तु है वो नीचे निकल जाएगी। तो दोस्तों अब जो नीचे आएगी दोस्तों निकल के, उसको तो हम अभी आगे वाली छलनियों में दोस्तों चेक करेंगे कि वो क्या है। और जो अभी आपकी जो इस वाली छलनी में बची है, जो पहली छलनी में, वो दोस्तों बची है आपके पास में कंकड़ या पत्थर, उसको आपको अलग फेंक देना है, उससे आपको कोई मतलब नहीं है। अब दोस्तों निकालनी है मृदा, आप आपको निकालनी है दोस्तों मोटी बालू। तो दोस्तों मोटी बालू निकालने के लिए आपको दूसरी छलनी लेनी होगी जिसका साइज दोस्तों होना चाहिए जीरो पॉइंट दो एम एम। दोस्तों जैसे ही आप जीरो पॉइंट दो एम एम की छलनी लेंगे तो आपको क्या करना है, जो सॉइल इस वाली छलनी से नीचे गिरती दोस्तों उसको आपको भर लेना है उस वाली छलनी में। जब उसको आप छानेंगे तो दोस्तों जो मृदा नीचे गिरेगी वो दोस्तों कौन सी होगी, क्योंकि दोस्तों जो छलनी का साइज है वो कितना है दोस्तों जीरो पॉइंट दो एम एम है। तो दोस्तों जब उसका साइज जीरो पॉइंट दो एम एम है तो जीरो पॉइंट दो एम एम से जो बड़े पार्टिकल हैं दोस्तों वो तो उससे निकल नहीं पाएंगे, क्योंकि वो जो छलनी है उसकी जो जाली का साइज है दोस्तों जीरो पॉइंट दो एम एम है, तो उससे जो बड़े वाले कण हैं वो ऊपर रह जाएंगे और उससे जो छोटे वाले कण हैं दोस्तों वो नीचे आ जाएंगे निकल के। तो दोस्तों जो कण ऊपर रह जाएंगे यानी जीरो पॉइंट टू एम एम की छलनी उसमें रह जाएंगे दोस्तों, वो आपकी होगी मोटी बालू। मोटी बालू दोस्तों क्यों होगी, क्योंकि जो मोटी बालू का दोस्तों साइज है वो आप यहाँ देख सकते हैं कितना है दोस्तों, तो वो है दोस्तों जीरो पॉइंट दो से जीरो पॉइंट सॉरी जीरो पॉइंट दो से दो एम एम। तो दोस्तों ये इसका साइज है। और जो आपकी छलनी का साइज कितना था दोस्तों, तो वो था दोस्तों जीरो पॉइंट टू। तो इस वजह से इससे जो बड़े पार्टिकल हैं दोस्तों वो आपकी छलनी में रुक गए। अब यही प्रक्रिया आपको आगे भी करते रहना है।
तो दोस्तों अब आपको छलनी लेनी है, वो लेनी है दोस्तों zero point zero two M M की। ये जो दोस्तों छलनी है, इसमें आपने जो ये वाली सॉइल नीचे वाली दोस्तों निकल के आई है, इसको उसमें भर लेना है। और जैसे ही आप छानेंगे तो दोस्तों क्या होगा, जो zero point zero zero two M M से जो बड़े कण हैं दोस्तों वो आपकी छलनी में रह जाएंगे और उससे छोटे कण दोस्तों नीचे निकल जाएंगे। तो दोस्तों इसी तरीके से उसमें महीन बालू रह जाएगी, यानी जो आपकी छलनी है तीसरी छलनी, उसमें जो दोस्तों जो बचेगी वो आपकी महीन बालू बचेगी। इसी तरीके से चौथी छलनी में जब आप डाल के उसको छानेंगे दोस्तों तो आपके पास दोस्तों सिल्ट रह जाएगी। सिल्ट कैसे रह जाएगी इसे भी हम भी समझा ही देते हैं दोस्तों, कभी आपको नहीं समझ में आ रहा हो दोस्तों। सिल्ट रह जाएगी। अब आप जब इसमें निकाली दोस्तों तो ये महीन बालू उसमें आपकी छलनी में रह गई, ठीक। अब आप जो मृदा दोस्तों नीचे गिरी है उसको जब दोबारा से छानेंगे दोस्तों तो अब जो छलनी का साइज है वो दोस्तों जीरो पॉइंट जीरो दो एम एम है। तो दोस्तों इस वाले साइज से जो बड़े कण हैं दोस्तों वो आपकी छलनी में ही रह जाएंगे। तो जिस वजह से क्या होगा दोस्तों, सिल्ट आपकी छलनी में रह जाएगी और नीचे दोस्तों बचेगी, जो नीचे गिरेगी वो दोस्तों क्ले क्ले पार्टिकल होंगे। दोस्तों क्ले पार्टिकल क्यों होंगे? क्योंकि क्ले पार्टिकल जो साइज होता है दोस्तों वो zero point zero zero दो एम एम से कम होता है, इसलिए दोस्तों नीचे क्ले पार्टिकल रह जाएंगे। दोस्तों ये थोड़ा डिफिकल्ट था यानी हार्ड था, हम आशा करते हैं आपको ये समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट रह गया हो तो हमसे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं दोस्तों अब कि आयतन के आधार पर कणाकार को कैसे निकालते हैं। उससे पहले दोस्तों हमने आपको बताया था अभी पीछे कि जो भार के आधार पर जो निकलता है कणाकार वो बहुत ज़्यादा सही रहता है, यानी सटीक रहता है। सटीक क्यों रहता है? क्योंकि देखो दोस्तों आप ये जो कणाकार निकाल रहे हैं ना छलनी की सहायता से, तो छलनी में दोस्तों जो कण रह रहे हैं वो बिल्कुल सेम आकार के ही बचते हैं। सेम आकार से क्या मतलब है दोस्तों, तो जैसे मान लो आपने इस वाले छलनी में जो आपके जीरो पॉइंट, इसको यहाँ समझो ये कुछ ज़्यादा ही हो गया है दोस्तों, जैसे आपने मान लो ये दूसरी छलनी में जब आपने मिट्टी को लेके छाना दोस्तों, छलनी का साइज कितना था आपका zero point two M M. इस वजह से क्या होगा कि zero point two M M से जितने भी छोटे पार्टिकल हैं वो सब निकल जाएंगे, केवल इसमें zero point two M M से बड़े और टू पॉइंट से छोटे पार्टिकल रह जाएंगे। तो उसमें छलनी में केवल क्या बचेगी, मोटी बालू बचेगी। तो इसलिए सटीक होती है। इसे और अच्छे से तब आप जब समझ पाएंगे जब आप आयतन के आधार पर टेक्सचर को निकालना समझ जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आयतन के आधार पर टेक्सचर यानी मृदा कणाकार को कैसे निकाला जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक मैसून जार या, या कोई अन्य जार ले लेना है, फिर उसमें मृदा को डालकर पानी को मिला देना है, उसके बाद उसको अच्छे से मिलाकर रख देना है। दोस्तों इसको देखो, इसको कैसे निकाला जाता है।
तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो है आपका एक जार है। पहले ये समझ लो कि मैसून जार क्या होता है दोस्तों, ये हमने यहाँ जिक्र किया है ना मैसून जार का, थोड़ा इसको सब बता देते हैं, उसके बाद हम समझ लेंगे आयतन के आधार पर कैसे निकाला जाता है। तो दोस्तों देखो मैसून जार एक ऐसा जार होता है, जार वो इसी की तरह होता है जैसा आप ये देख रहे हैं ना अपनी स्क्रीन पर, इसी की तरह होता है, पर उसमें दोस्तों नंबरिंग होती है, यानी उसमें लिखा होता है अच्छे से परसेंटेज। तो इससे आपको मार्क करने की कोई जरूरत नहीं। जैसे अगर आप इस पे देखें तो इस पे मार्क किया गया है अलग से, लेकिन जो मैसून जार होता है उस पे दोस्तों मार्क होता है। तो अगर आप और भी कोई जार ले रहे हैं तो आप उससे स्केल से मार्क कर सकते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। अब देख लेते हैं कि आयतन के आधार पर दोस्तों टेक्सचर को निकाला कैसे जाता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जार लेने के बाद उसमें मिट्टी को डालना है और मिट्टी के डालने के बाद उसमें पानी को डालना है। पानी और मिट्टी को डाल के दोस्तों अच्छे से हिला के दोस्तों इसे रख देना है जार को। जैसे ही आप जार को दोस्तों रखोगे तो क्या होगा, आपको पता होगा कि पानी में कोई भी चीज़ अगर पानी से भारी है तो नीचे बैठना चालू हो जाएगी। तो दोस्तों जब आपकी सॉइल है, जब आपने इसमें मिला के रखी होगी तब तो दोस्तों ये दोनों पानी और जो सॉइल है वो दोस्तों एक साथ होगी, परंतु जैसे ही इसको आप रखेंगे तो मिट्टी जो है दोस्तों हल्के हल्के बैठना चालू हो जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले पानी में कौन से वाले पार्टिकल यानी कौन से वाले कण बैठेंगे, दोस्तों सबसे पहले आपके जो कण बैठेंगे दोस्तों वो होंगे दोस्तों सैंड। सैंड सबसे पहले क्यों बैठेगी, क्योंकि दोस्तों जो सैंड होती है उसके पार्टिकल सबसे भारी होते हैं। भारी क्यों होते हैं, क्योंकि दोस्तों सैंड के पार्टिकल का साइज सबसे ज्यादा होता है। हमने आपको पीछे ही बताया था कि जो सैंड का जो पार्टिकल होता है वो जीरो पॉइंट जीरो टू से टू एम एम तक होता है। इसमें दोस्तों महीन और मोटी दोनों बालू आ जाती हैं। तो ये सबसे पहले बैठे क्योंकि ये भारी है। उससे हल्की दोस्तों कौन सी होती है दोस्तों, आपकी सिल्ट होती है। उसके बाद सिल्ट बैठेगी और सबसे जो हल्की होती है दोस्तों वो क्ले होते हैं दोस्तों, क्ले पार्टिकल। तो सबसे बाद में दोस्तों क्ले पार्टिकल बैठेंगे। तो इस तरीके से भी आप निकाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मार्क कर लिया जाता है। एक मिनट हम आपको दिखाते हैं, एक मिनट इसको रफ कर लेते हैं दोस्तों, एक मिनट बस हो गया ये। तो दोस्तों इसको आप देखते हैं कि निकालते कैसे टेक्सचर को, इस तरीके से आपने कर लिया। उसके बाद कैसे पता करेंगे कितनी परसेंट इसमें क्ले है, कितनी परसेंट सिल्ट है। तो दोस्तों इसके लिए मान लो आपने जो टोटल सॉइल यहाँ तक ली है वो आपने 100 सेंटीमीटर ली, ठीक है। उसके बाद में आपने देखा कि 15 सेंटीमीटर तक आपकी सैंड, आप अलग अलग कलर आपको बिल्कुल क्लियर दिख रहा होगा। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं जो डार्क कलर थोड़ा, ये दोस्तों सैंड का कलर है, यानी इसमें बालू है। तो बालू मान लो दोस्तों 15% तक आपकी आ गई, ठीक। 15% के बाद दोस्तों, 15% के बाद लगभग 15 ये हो जाएगा और 52 हो जाएगा, तो लगभग कितना हो जाएगा, 67 हो जाएगा। तो दोस्तों 67 सेंटीमीटर तक दोस्तों मान लो आपकी सिल्ट आ गई और 100 सेंटीमीटर तक दोस्तों आपकी आ गई क्ले। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, जो नीचे वाला एरिया है पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर तक दोस्तों पंद्रह परसेंट इसमें सैंड है, बाकी ये सिक्सटी सेवन है, इसमें से पंद्रह नीचे वाला जो एरिया है वो माइनस हो जाएगा, तो इतने वाले एरिया में क्या आएगी दोस्तों आपकी सिल्ट रह जाएगी। तो दोस्तों सिक्सटी लगभग सॉरी फिफ्टी टू परसेंट इसमें सिल्ट रह जाएगी और थर्टी थ्री परसेंट दोस्तों क्ले रह जाएगी। तो इस तरीके से हम डिसाइड करते हैं। नेक्स्ट इसका जो दोस्तों प्रॉपर्टी है वो हम देख लेते हैं। दोस्तों ये मृदा की नेक्स्ट है तो प्रॉपर्टी वो है दोस्तों मृदा की संरचना यानी Soil Structure. तो दोस्तों मृदा के कण आपस में जुड़कर या चिपककर जो संरचना बनाते हैं उसी को मृदा संरचना कहते हैं। यानी दोस्तों कहने का मतलब ये है कि जो आपके सॉइल के कण होते हैं वो दोस्तों आपस में चिपककर कुछ संरचनाएं बनाते हैं या कुछ आकृति बनाते हैं, तो दोस्तों उसी को बोला जाता है Soil Texture. लेकिन अब आप ये सोचेंगे कि जो सॉइल के कण हैं दोस्तों वो आपस में चिपकते ही क्यों हैं? तो दोस्तों इनके जो चिपकने का पीछे का जो कारण है वो है दोस्तों आपका एल्युमिनियम, आपका आयरन यानी लोहा, मैग्नीशियम, ऑर्गेनिक मटेरियल और Water. दोस्तों ये जो तत्व है दोस्तों ये जो आपके सॉइल के पार्टिकल होते हैं उनको आपस में चिपका देते हैं। अगर आप तो एक एग्जाम्पल देखना चाहें तो आप Water के संदर्भ में इसका एक एग्जाम्पल दोस्तों यहाँ समझ सकते हैं। जैसे दोस्तों मान लो आपने मृदा को लिया यानी मिट्टी को लिया और उसको तोड़ के दोस्तों बारीक कर लिया, ठीक। अब हम आपसे कहें कि इस जो आपने ये मिट्टी तोड़ के बारीक की है इसको गोल गोल घुमा के इसका लड्डू बना दो दोस्तों हाथों की सहायता से। तो दोस्तों इसका लड्डू नॉर्मली नहीं बनेगा, लेकिन जैसे ही इसमें आप पानी डाल देंगे ना दोस्तों, और पानी डालने के बाद जब इसको गोल गोल अपने हाथ से आप करेंगे तो ये गोल शेप में आ जाएगा, यानी एक लड्डू बन जाएगा। क्यों बन गया? क्योंकि दोस्तों जो आपका Water है उसने जो सॉइल के पार्टिकल अलग अलग थे उनको आपस में चिपका दिया दोस्तों, तो ये एक, एक आकृति बन गई। नेक्स्ट दोस्तों आप देख लेते हैं कि जो सॉइल की जो संरचना होती है वो कितने प्रकार की दोस्तों होती हैं। तो वो होती हैं दोस्तों चार प्रकार की। पहली है प्लेटी लाइक स्ट्रक्चर, फिर है दोस्तों प्रिज्म लाइक स्ट्रक्चर, फिर है दोस्तों ब्लॉकी लाइक स्ट्रक्चर और लास्ट है स्पोरोडियल लाइक स्ट्रक्चर। तो दोस्तों सभी को एक एक करके समझ लेते हैं। तो दोस्तों जैसा हमने बताया पहली है प्लेटी स्ट्रक्चर यानी प्लेटी संरचना। तो ये संरचना परत के ऊपर परत की बनी होती है जो कि ऐसे स्थानों पर ही पाई जाती है जहां पर भू परिष्करण या कृषि नहीं होती। तो दो, दोस्तों देखो ये जो प्लेटी स्ट्रक्चर होती है वो होती कैसी है। तो दोस्तों ये परत के ऊपर परत है, जैसे मान लो ये सॉइल है तो इसके ऊपर इस तरीके से ये परत के ऊपर परत की बनी होती है। तो दोस्तों अगर परत के ऊपर परत की बनी होती है तो एक बात तो आप आसानी से समझ गए होंगे कि अगर परत के ऊपर परत है तो यहाँ पे कृषि नहीं होती होगी। क्यों नहीं होती? क्योंकि अगर दोस्तों कृषि होती तो ये परतें टूट जाती। क्यों टूट जाती? क्योंकि दोस्तों आप खुद सोचो कि जो कृषि वाला एरिया होता है उसमें दोस्तों हल भी चलते हैं, आपके ट्रैक्टर भी चलते हैं, आपका कल्टीवेटर चलता है, हैरो भी चलती हैं, तो ये लेयर टूट जाती हैं। परंतु अगर ये लेयर्स हैं तो इसका मतलब सीधा है कि ये वो एरिया है जो जहाँ पे कृषि नहीं होती है, यानी फॉरेस्ट एरिया है ये, तो फॉरेस्ट एरिया में सॉइल होती है, उसमें परत के ऊपर परत वाली संरचना पाई जाती है, यानी प्लेटी संरचना पाई जाती है। फिर है दोस्तों प्रिज्म लाइक संरचना। तो ये मृदा को जब नमी यानी मॉइस्चर या पानी मिलता है तब मृदा का आयतन बढ़ जाता है, और जब मृदा में नमी की कमी होती है तब मृदा का जो आयतन होता है वो कम हो जाता है, जिसके फलस्वरूप मृदा में दरारें पड़ जाती हैं। इन दरारों को ही प्रिज्म संरचना कहते हैं। इस प्रकार की संरचना क्ले कणों में अधिक होती हैं और काली मृदा में ये सबसे ज्यादा और बड़ी दिखाई देती हैं। तो देखो दोस्तों, प्रिज्म का मतलब होता है कि जो आपकी सॉइल होती है उसमें दरारें बन जाती हैं। दरारें किस तरीके की बन जाती हैं दोस्तों, तो इसे यहाँ पे समझो। तो दोस्तों ये आपकी मान लो सॉइल एक फील्ड है, तो दोस्तों जब आप इसमें पानी देंगे तो पानी से क्या होता है कि जो आपके सॉइल का कण होता है दोस्तों उसका आयतन दोस्तों बढ़ जाता है। बढ़ क्यों जाता है? क्योंकि दोस्तों जो सॉइल का पार्टिकल होता है, हमने आपको पीछे वाली वीडियो में ही बताया था जिसमें सॉइल पार्टिकल समझाया था, उसमें जो आपका सॉइल का जो पार्टिकल होता है दोस्तों उसमें लगभग जो पचास परसेंट होता है दोस्तों ये तो ठोस होता है, लेकिन इसका जो पच्चीस परसेंट भाग होता है इसमें दोस्तों water होता है, और ये जो पच्चीस परसेंट होता है दोस्तों इसमें होती है एयर। अब दोस्तों जब आपकी मृदा में पानी जाएगा तो दोस्तों जो एयर वाला भाग है इसमें भी पानी आ जाएगा, सॉइल का जो आयतन होता है दोस्तों वो बढ़ जाता है उस वजह से। अब दोस्तों जब आयतन बढ़ेगा तो जो मृदा है दोस्तों वो फैलेगी। अब जैसे ही इसमें से जब पानी की कमी होगी तो दोस्तों क्या होगा कि जो एयर वाला भाग था वो बढ़ जाएगा और पानी वाला जो एरिया यानी जो पच्चीस परसेंट इसमें एरिया था दोस्तों सॉइल कण में वो दोस्तों कम हो जाएगा, लगभग मान लो दस परसेंट ही रह गया, तो उससे सॉइल का जो आयतन है दोस्तों वो कम हो जाएगा। जब दोस्तों आयतन कम होगा तो इसमें दरारें बन जाती हैं इस तरीके से दोस्तों, जो आपकी सॉइल होती है दोस्तों उसमें दरारें बन जाती हैं। दोस्तों इन दरारों को ही कहा जाता है प्रिज्म लाइक स्ट्रक्चर। नेक्स्ट हम देख लेते हैं दोस्तों ब्लॉकी स्ट्रक्चर या ब्लॉकी संरचना। तो इस प्रकार की संरचना बीज संस्तर में पाई जाती है क्योंकि बीज संस्तर में कोई कृषि यंत्र नहीं चलता, जिससे वहां की मृदा डेलों के रूप में पाई जाती है। दोस्तों बीज संस्तर क्या होता है, तो इसके लिए आप हमने आपको ऑलरेडी सॉइल प्रोफाइल की वीडियो में हम आपको बता चुके हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो देख लें। तो दोस्तों फिर भी हम आपको यहाँ थोड़ा समझा देते हैं कि संस्तर क्या होता है, ताकि आपको ब्लॉकी लाइक जो स्ट्रक्चर है दोस्तों वो समझ में आ जाए। तो देखो दोस्तों, आपकी जो सॉइल होती है उसमें दोस्तों कई सारी परतें होती हैं। दोस्तों ये जो दोस्तों परतें होती हैं ना दोस्तों, इन परतों को कहा जाता है सॉइल प्रोफाइल। तो दोस्तों सबसे ऊपर जो परत होती है दोस्तों वो आपकी होती है ओ परत। लेकिन दोस्तों जी ओ हॉरिजन है, क्योंकि दोस्तों एक परत को हम सॉइल की जो भाषा होती है, यानी जो आपकी मृदा विज्ञान की भाषा में कहें तो उसको हम दोस्तों हॉरिजन कहते हैं या संस्तर कहते हैं हिंदी में। तो दोस्तों सबसे ऊपर आपकी होती है ओ संस्तर। तो दोस्तों ये संस्तर जो होती है केवल जंगलों में ही पाई जाती है। तो दोस्तों ये तो बात कंफर्म है कि ये कृषि लैंड में नहीं होगी, तो दोस्तों इससे तो हमें कोई मतलब है नहीं। अब इसके नीचे दोस्तों होती है ए संस्तर यानी ए हॉरिजन। तो दोस्तों यही कृषि एरिया में पाई, पाई जाती है, क्योंकि दोस्तों ओ तो पाई नहीं जाएगी, तो बची कौन सी आपकी ए, तो केवल आपकी ए पाई जाएगी। तो जब ए पाई जाएगी उसके नीचे दोस्तों बी होती है और उसके नीचे दोस्तों सी होती है। तो जब दोस्तों ए वाले एरिया में जब कृषि यंत्र चलते हैं ना, तो आपकी जो बी संस्तर होती है उसमें क्या होता है, उसमें जो मृदा होती है दोस्तों वो ढेलों के रूप में हो जाती है। ढेले जो होते हैं दोस्तों, जो आपकी सॉइल उसके बड़े-बड़े गोल या अन्य आकार के दोस्तों टुकड़े होते हैं इस तरीके के। दोस्तों ये कैसे मिल जाता है, तो इसको एक डायग्राम से समझो दोस्तों। जैसे मान लो ये बी संस्तर है, ठीक। अब दोस्तों ऊपर से कोई हल जा रहा है या अन्य कोई हैरो जा रही है, कल्टीवेटर जा रहा है। दोस्तों क्या होता है कि वो कल्टीवेटर जब नीचे वाले एरिया में जाता है तो प्रेशर की वजह से जो नीचे वाली संरचना होती है दोस्तों या तो ढीले के रूप में टूट जाएगी, या मान लो यहाँ हर आपका ज्यादा लग गया फिर कम लग गया, तो इस तरीके दोस्तों ये संरचनाएं बन जाती हैं। तो इसलिए इनको ब्लॉकी लाइक संरचना बोला जाता है, क्योंकि ये संरचना दोस्तों कुछ इस तरीके की दिखने की होती है, गोल आप कह सकते हैं कि लगभग गोल ही होती हैं, तो इसलिए इनको ब्लॉक लाइक स्ट्रक्चर कहा जाता है। नेक्स्ट दोस्तों हम देख लेते हैं, एक मिनट, ये है दोस्तों स्पोरिडियल लाइक स्ट्रक्चर यानी मोतीनुमा या गोलाकार संरचना। तो दोस्तों इस प्रकार की जो संरचना होती है वो मोतियों की तरह होती है। ये वहां पाई जाती हैं जहां खेती के लिए जुताई की जाती है, क्योंकि जुताई के कारण ऊपरी परत टूटकर गोल व मोतीनुमा आकार ले लेती है, इसलिए इसको स्पोरिडियल लाइक संरचना कहा जाता है। दोस्तों देखो मोतीनुमा संरचना क्या होती है, तो इसको एग्जाम्पल से समझो। दोस्तों देखो ये आपका कोई फील्ड है। अब जब इस आप फील्ड में जब आप agriculture संबंधित क्रिया करेंगे, जैसे मान लो आपने दोस्तों भूपरिष्करण यानी दोस्तों जुताई की। अब दोस्तों जब आपकी ट्रैक्टर जब इसमें चलेगा दोस्तों, हैरो चलेगी, तो दोस्तों क्या होगा, जो इसकी ऊपरी परत है वो दोस्तों छोटे छोटे टुकड़ों में दोस्तों टूट जाएगी इस तरीके से। तो ये टुकड़े होते हैं दोस्तों, ये गोल होते हैं लगभग, तो इसलिए इनको दोस्तों मोती कहा जाता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया मोतीनुमा संरचना। तो अब दोस्तों ये आपकी जो soil structure है ये खत्म हो गया। अब नेक्स्ट हम दोस्तों हम देख लेते हैं soil density या मृदा का घनत्व। तो दोस्तों सूखी मृदा के भार और आयतन के अनुपात को मृदा घनत्व कहते हैं। यानी दोस्तों जो आपकी सॉइल है उसका जो भार है, अगर उसको अगर आप आयतन से डिवाइड कर दें, जो निकल के आएगा दोस्तों उसी को आयतन कहेंगे। दोस्तों एग्जाम्पल से समझो तभी आपको दोस्तों अच्छे से समझ में आ जाएगा।
दोस्तों जैसे अब मान लो आपकी जो सॉइल है उसका जो भार है दोस्तों, यानी जो मास है दोस्तों 50 ग्राम है, ठीक। और आपकी जो मृदा का दोस्तों जो आयतन है यानी जो वॉल्यूम है वो दोस्तों 10 सेंटीमीटर क्यूब है। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना कि जो प-, इसका टोटल भार है उसको वॉल्यूम से दोस्तों डिवाइड कर देना है। जैसे ही आप इसको डिवाइड करेंगे दोस्तों तो ये आपके पास निकल के आ जाएगा 5 ग्राम सेंटीमीटर क्यूब। तो दो, तो दोस्तों इसी को बोलते हैं सॉइल घनत्व या soil density. यानी दोस्तों जो मृदा होती है उसके आयतन, सॉरी उसके भार और आयतन के अनुपात को ही मृदा घनत्व कहते हैं, जिसको हमने इंग्लिश में भी लिख के दिया है कि soil density is the relation between the mass and the volume of a dry soil. दोस्तों अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि जो मृदा घनत्व होता है उसको निकालने की दोस्तों जो इकाई है वो है gram centimetre cube. Gram centimetre cube दोस्तों क्यों है? क्योंकि देखो दोस्तों जो आपका मास होता है यानी जो सॉइल का दोस्तों भार, क्योंकि दोस्तों Density बराबर क्या होता है, इसको नए पेज पे समझो दोस्तों। Density बराबर होता है दोस्तों मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक। मास आपका किसमें निकलता है दोस्तों, आपका ग्राम में निकलता है, और वॉल्यूम निकलता है सेंटीमीटर क्यूब में। जब दोस्तों इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा दोस्तों, सेंटीमीटर क्यूब होगा, सॉरी, तो ये सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा दोस्तों। तो इस वजह से जो इसकी दोस्तों यूनिट है वो क्या होगी, तो वो होगी ग्राम सेंटीमीटर क्यूब। अब दोस्तों देख लेते हैं कि जो मृदा घनत्व होता है वो कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों ये दो प्रकार का होता है। पहला होता है दोस्तों बल्क Density यानी स्थूल घनत्व, और फिर होता है दोस्तों पार्टिकल Density यानी कण घनत्व। तो आइए दोस्तों दोनों पर एक एक करके हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों पहला है आपका बल्क Density यानी स्थूल घनत्व। दोस्तों मृदा में स्थूल घनत्व निकालने के लिए मृदा को सुखा लेते हैं। मृदा के सूखने से उसमें उपस्थित जल खत्म हो जाता है और 50% रंध्र अवकाश और 50% ठोस भाग रह जाता है। देखो दोस्तों जो आपकी Density, जो बल्क, बल्क Density निकलती है वो दोस्तों पूरे पार्टिकल की निकलती है। पूरे पार्टिकल से क्या मतलब है, जैसे दोस्तों आपकी जो सॉइल है उसमें लगभग जो 50% भाग होता है वो दोस्तों आपका होता है ठोस, और जो 50% भाग होता है वो दोस्तों रंध्र अवकाश या खाली एरिया होता है। तो दोस्तों बल्क Density वो Density होती है जो पूरे पार्टिकल की निकलती है, लेकिन जो पार्टिकल Density होती है वो केवल ठोस वाले एरिया की निकलती है, इस वाले एरिया की, तो उसको पार्टिकल Density कहते हैं। बल्क Density का सीधा मतलब दोस्तों यही है कि जब पूरे पार्टिकल की जब हम Density निकालते हैं तो उसको बल्क Density कहते हैं। इसको दोस्तों एग्जाम्पल से भी समझो। जैसे मान लो आपने फील्ड में से दोस्तों सॉइल ली, ठीक, और आपने सॉइल ली दोस्तों मान लो 50 ग्राम ली, और जिसका दोस्तों वॉल्यूम है यानी जो उसका वॉल्यूम है वो आपका 10 सेंटीमीटर क्यूब है।
दोस्तों इसका जो वॉल्यूम 10 सेंटीमीटर क्यूब है, तो आप जब इसको डिवाइड करेंगे तो दोस्तों आपकी जो बल्क डेंसिटी निकल के आ जाएगी। तो लेकिन आप इसमें एक बात गौर करना कि इसमें आपने जो खाली वाला एरिया है उसको माइनस नहीं किया है। तो आप बोलेंगे इस खाली वाले एरिया से प्रॉब्लम क्या है, तो दोस्तों जो खाली वाला एरिया सॉइल का जो पार्टिकल है, सॉरी जो सॉइल का जो पार्टिकल है वो वॉल्यूम कवर करेगा, तो इस वजह से हम इसको माइनस नहीं किया, पूरे पार्टिकल की हमने निकाल दी, इसलिए इसको दोस्तों बल्क डेंसिटी कहा जाता है। लेकिन दोस्तों इसके अपोजिट अगर आप देखें, जो आपकी पार्टिकल डेंसिटी दोस्तों होती है उसमें क्या होता है, केवल इस वाले एरिया के हम घनत्व को निकालते हैं दोस्तों, इस वाले को, इस वाले को हम माइनस कर देते हैं, तो इसलिए हम इसको पार्टिकल डेंसिटी कहते हैं। यही हमने लिखा भी है कि शुष्क मृदा का भार और कण के ठोस भाग के आयतन के अनुपात को ही मृदा कण घनत्व कहते हैं दोस्तों। यानी तो दोस्तों जो शुष्क मृदा का भार है यानी जो टोटल मास है, क्योंकि दोस्तों जो खाली वाला एरिया है वो मास वजन तो लेगा नहीं, क्योंकि उसमें कुछ है तो है नहीं, खाली है तो मास से तो हमें कोई मतलब नहीं है। लेकिन दोस्तों जो इसका वॉल्यूम है उसमें से हमें क्या करना होगा कि ये खाली वाला जो एरिया है उसको माइनस करना होगा। तो दोस्तों आप खुद सोच सकते हैं अगर इसका वॉल्यूम 10 सेंटीमीटर क्यूब है तो लगभग जो खाली वाला एरिया है पचास फिफ्टी परसेंट है ये, तो 5 सेंटीमीटर क्यूब तो इसी ने वॉल्यूम घेरा होगा, तो इस वाले वॉल्यूम को हम माइनस कर देंगे, क्योंकि दोस्तों खाली वाला जो एरिया है भले ही बाहर ना हो उसका, लेकिन दोस्तों वॉल्यूम तो होगा ही ना, वॉल्यूम तो वो कवर करेगा ही। तो जो ये 5 इसमें से हम माइनस कर देंगे तो दोस्तों जैसे ही 5 सेंटीमीटर माइनस करेंगे तो ये 5 सेंटीमीटर क्यूब ही निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही इसको आप डिवाइड करेंगे तो आपकी पार्टिकल डेंसिटी निकल के आ जाएगी, जिसको हम आपको निकाल के भी दिखा देते हैं। दोस्तों जो आपकी सॉइल है उसका जो भार है दोस्तों यानी मास है वो दोस्तों 50 ग्राम है, हम पीछे आपको भी बताया था। और जो वॉल्यूम है दोस्तों वो आपका कितना आया था माइनस करने के बाद 5 सेंटीमीटर क्यूब। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, इसको इससे डिवाइड कर देना। जब इसको काटेंगे डिवाइड करेंगे दोस्तों तो ये आपका आ जाएगा 10 ग्राम सेंटीमीटर क्यूब। तो ये दोस्तों इस तरीके से पार्टिकल डेंसिटी निकल जाएगी। अब दोस्तों नेक्स्ट हम देख लेते हैं Porosity को। तो दोस्तों जो Porosity जो रंध्र अवकाश होता है दोस्तों, मृदा के कणों में पाए जाने वाले छिद्र या खाली स्थान को ही रंध्र अवकाश या Porosity कहते हैं। मृदा का रंध्र अवकाश निकालने के लिए ठोस को 100% में से घटा देते हैं। उदाहरण के लिए अभी हमने दिया है, पहले ऊपर को, ऊपर वाले को हम समझ लेते हैं दोस्तों। तो देखो जो आपकी सॉइल होती है दोस्तों, जो सॉइल पार्टिकल होता है उसमें दोस्तों क्या होता है कि जो टोटल एरिया, हम पीछे भी आपको इस पर बात किए थे कि दोस्तों जो पार्टिकल होता है उसमें क्या होता है कि जो 45% भाग होता है वो होता है दोस्तों खनिजों का, और दोस्तों जो पाँच परसेंट एरिया होता है उसमें दोस्तों होते हैं आपके ऑर्गेनिक मैटर। तो दोस्तों जो ऑर्गेनिक मैटर जो खनिज वाला भाग होता है ये दोस्तों पूरा ठोस होता है, तो ये वाला एरिया को हम ठोस भाग कहते हैं। अब दोस्तों ये वाला जो एरिया बचा है पचास परसेंट, इसमें से पच्चीस परसेंट में तो दोस्तों आपका Water होता है और पच्चीस परसेंट में दोस्तों आपकी एयर होती है। लेकिन दोस्तों अगर पानी सूख जाएगा तो ये खाली नहीं हो जाएगा, तो ये जो Water वाला और ये वाला जो एरिया होता है ये लगभग खाली ही होता है, तो इसलिए हम इसको Porosity कहते हैं। इसीलिए डेफिनेशन में दोस्तों लिखा भी, अगर आपने गौर दिया हो, कि मृदा के कणों में पाए जाने वाले छिद्र या खाली स्थान को ही, खाली स्थान कौन सा दोस्तों, तो ये वाला जो आप देख, सॉरी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये जो आप देख रहे हैं खाली वाला जो दोस्तों ये स्थान है, इसी को दोस्तों आप Porosity या रंध्र अवकाश कहते हैं। यही बात हमने दोस्तों यहाँ पे लिखी है। अब दोस्तों आ जाते हैं कि रंध्र अवकाश को निकाला कैसे जाता है। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं कि मान लो आपके पास है दोस्तों सिल्ट दोमट मृदा है दोस्तों, उसमें 50 परसेंट ठोस भाग है, ठीक। अब आपको केवल ठोस भाग दे दिया है, आपको आपको रंध्र अवकाश निकालना है दोस्तों। कुछ नहीं करना, जितना भी है, जैसे अगर मान लो अगर इसका सिल्ट दोमट का अगर पैंतालीस परसेंट होता, मान लो पैंतालीस परसेंट उसमें ठोस भाग है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, जो टोटल सॉइल का पार्टिकल है वो कितना होगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट होगा। इसको इसी वाले पेज पे समझो दोस्तों, वो कितना होगा टोटल, तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट ही होगा। उसमें दोस्तों जितना भी ठोस भाग है उसको माइनस कर दो, ठोस भाग माइनस हो जाएगा तो बाकी जो एरिया बचेगा वो खाली बचेगा। अब इसमें एक मिनट, खाली बचेगा तो खाली कितना बचा है, पैंसठ परसेंट। तो दोस्तों इसी को बोलेंगे हम Porosity या रंध्र अवकाश, यानी जो पैंसठ परसेंट एरिया है वो दोस्तों खाली है, तो उसको हम Porosity बोलेंगे। अब दोस्तों नेक्स्ट हम देख लेते हैं Soil Temperature यानी मृदा तापमान। तो मृदा के अंदर उपस्थित ताप को मृदा तापमान कहते हैं। मृदा के अंदर ये ताप सूर्य के प्रकाश, सूक्ष्म जीवों के श्वसन की क्रिया और पेड़ों की जड़ों द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा द्वारा आता है। के कारण, सॉरी दोस्तों ये गड़बड़ हो गया, दोबारा उत्सर्जित ऊर्जा आदि कारण मृदा में तापमान उत्पन्न होता है, परंतु इसमें मुख्य सूरज का प्रकाश ही होता है। दोस्तों देखो Soil Temperature या मृदा तापमान से क्या मतलब है, तो दोस्तों इसका सीधा मतलब ये है कि जो आपकी सॉइल है उसमें दोस्तों जो उपस्थित ताप है या हीट है या जो गर्मी है दोस्तों, जो ताप उसके अंदर उपस्थित है उसी को दोस्तों Soil Temperature कहा जाता है। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों अगर आप हम कहें आपकी बॉडी का Temperature क्या है या बॉडी के Temperature से क्या मतलब है, तो दोस्तों आपकी बॉडी के Temperature से मतलब ये है कि जो आपकी बॉडी है उसमें कितनी हीट है, या फिर आप कह सकते हैं कि उसका Temperature क्या है, उसका ताप क्या है। दोस्तों जितना उसका ताप होगा दोस्तों वही उसका तापमान होगा। तो अगर इसे आप मृदा के संदर्भ में समझें तो जो सॉइल होती है उसमें कितना ताप है उसी को दोस्तों Soil Temperature कहा जाता है। अभी आप सोचेंगे कि Soil Temperature या सॉइल के अंदर ये ताप आता कहाँ से, ये हीट आती कहाँ से है। दोस्तों जो मृदा का Temperature होता है वो दोस्तों पहला सबसे बड़ा सोर्स है दोस्तों सूर्य का प्रकाश, क्योंकि दोस्तों जब आपका प्रकाश सॉइल पे पड़ेगा तो प्रकाश में दोस्तों हीट होती है, सॉइल उसको एब्जॉर्ब करेगी, तो पहला सोर्स तो दोस्तों ये हो गया। दूसरा क्या है, सूक्ष्म जीव की जो श्वसन होती है, यानी जो सॉइल में उपस्थित सूक्ष्म जीव होते हैं दोस्तों वो श्वसन करते हैं। जब कोई भी चीज श्वसन करती है दोस्तों उससे हीट निकलती है, जिसका एक एग्जाम्पल चाहें तो अगर अपने मुंह पे अगर आप हाथ रखते हैं दोस्तों तो आप जब आप सांस को छोड़ेंगे तो आप देखेंगे जो आपके अंदर सांस निकल रही है दोस्तों वो काफी गर्म होगी। तो दोस्तों दूसरा सोर्स ये हो गया। और बाकी दोस्तों पेड़ों की जड़ें होती हैं उनके द्वारा जो दोस्तों ऊर्जा को उत्सर्जित कहा जाता है, तो सॉरी उत्सर्जित किया जाता है, तो वहां से भी ये Temperature आता है। दोस्तों ये जो Temperature होता है ये बीज के अंकुरण के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि दोस्तों अगर आपको ये सॉइल है अगर उसमें उचित Temperature नहीं होगा तो उसमें उपस्थित जो बीज होते हैं दोस्तों वो अंकुरण नहीं करेंगे। इसका एक एग्जाम्पल ये भी आप समझ सकते हैं कि अगर आप किसी भी बहुत ज़्यादा ठंडी एरिया में दोस्तों अगर आप धान धानों को डाल दोगे, यानी जो धान को अगर आप बीज कह कहो या जो भी कहो, अगर आप धानों को वहां जाकर डालते हो, जैसे मान लो आप शिमला गए और शिमला में जाके अगर आप सर्दी के मौसम में अगर आपने धानों को डाल दिया ना दोस्तों, तो वहां पर उतना Temperature नहीं होगा कि धान का जो बीज है वो अंकुरण कर पाए। तो दोस्तों जो धान का बीज है वो कभी वहां अंकुरण ही नहीं करेगा। तो बीज के अंकुरण के लिए Temperature बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। फिर दोस्तों है 15 से 40% तापमान पौधों की जड़ों के लिए उपयुक्त रहता है, यानी जो पौधे अधिकांश होते हैं उनके लिए Temperature चाहिए होता है, यानी जड़ के लिए तो वो चाहिए होता है सॉइल में जो Temperature उपस्थित होता है उसकी बात दोस्तों हम कर रहे हैं, तो वो चाहिए होता है दोस्तों 15 से 40%। फिर है दोस्तों 25 से 35% तापमान पर मृदा में उपस्थित सूक्ष्म जीवों के लिए उपयुक्त है। यानी दोस्तों जहां सॉइल का Temperature 25 से 35 डिग्री के आसपास रहता है ना, वहां सूक्ष्म जीव बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। इसका एग्जाम्पल दोस्तों इक्वेटर हो जाएगा, क्योंकि इक्वेटर पर Temperature इतनी, इतना ही रहता है लगभग 25 से 35 के आसपास, तो इसलिए वहां पर सूक्ष्म जीव बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हम देख लेते हैं Soil Colour यानी मृदा का रंग। तो मृदा का रंग एक भौतिक गुण है जिसको देखकर ही पहचाना जा सकता है। मृदा को देखने पर जो रंग दिखता है उसी को मृदा रंग कहते हैं। यानी दोस्तों आपकी ये सॉइल होती है वो किस कलर की है तो इसे आप देख के ही पहचान सकते हैं। और ब्लैक सॉइल होगी दोस्तों आपकी ब्लैक दिखेगी क्योंकि एक भौतिक गुण है। तो दो, और मान लो दोस्तों अगर आपकी लाल है तो आप उसको देखो तो लाल दिखेगी, इसमें तो कोई है नहीं। अगर आसान शब्दों में कहा जाए तो मृदा को देखने पर जो रंग दिखता है उसी को दोस्तों Soil Colour या मृदा रंग कहते हैं। मृदा का जो रंग होता है वो अलग क्यों होता है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। जैसे दोस्तों आपकी ब्लैक सॉइल है वो ब्लैक क्यों है, रेड सॉइल रेड क्यों है, तो कोई ना कोई दोस्तों रीजन होगा, अपने आप तो ऐसा संभव है नहीं। तो इसके दोस्तों कई तीन रीजन है मुख्य, तो अभी हम उस पर बात करेंगे। अभी आप केवल Soil Colour को समझ लें दोस्तों। तो मृदा का रंग होता है, आसान शब्दों में आप इसको ऐसे बोल सकते हैं कि मृदा को देखने पर जो रंग देख।
दिखाई देता है उसी को मृदा रंग कहते हैं। अब दोस्तों हम समझ लेते हैं कि मृदा का रंग अलग अलग क्यों होता है, कोई ना कोई तो दोस्तों रीजन होगा ही ना। दोस्तों पहला जो कारण है वो है मृदा के अंदर मौजूद पोषक तत्व। पोषक तत्व से मतलब है दोस्तों जो आपकी सॉइल होती है उसमें बहुत सारे तत्व मौजूद होते हैं, खनिज मौजूद होते हैं दोस्तों। यही जो खनिज या जो तत्व होते हैं दोस्तों, इनसे भी जो आपकी सॉइल है इसका रंग डिसाइड होता है। अगर दोस्तों आप अगर एक एग्जाम्पल से समझना चाहें तो दोस्तों जो लाल मृदा होती है उसका लाल रंग जो होता है वो दोस्तों लोहे के कारण होता है, क्योंकि दोस्तों लाल मृदा में जो लोहे के ऑक्साइड होते हैं बहुत बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए उसका रंग दोस्तों लाल होता है। दूसरा दोस्तों इसका कारण आप देख सकते हैं तो ह्यूमस को समझ सकते हैं। दोस्तों जो ह्यूमस होता है, अगर किसी मृदा में ह्यूमस ज्यादा है तो उसका रंग डार्क हो जाएगा। डार्क हो जाएगा इसका मतलब है जैसे दोस्तों मान लो अगर लाल सॉइल में अगर ह्यूमस की मात्रा अधिक है तो आपकी जो सॉइल है वो डार्क रेड हो जाएगी। अगर आप ब्लैक सॉइल में ह्यूमस की मात्रा अलग ज्यादा है तो वो डार्क ब्लैक हो जाएगी। तो ह्यूमस भी काफी हद तक प्रभावित करता है। उसके बाद दोस्तों सेल्ट आ जाते हैं। अगर आपके जो सॉइल है उसमें सेल्ट यानी नमक की मात्रा ज्यादा है तो क्या होगा दोस्तों, वो सफेद सफेद आपको वो सॉइल दिखने लगेगी। फिर है दोस्तों मूल चट्टान यानी पेरेंट मटेरियल। तो देखो दोस्तों किसी भी चीज का बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है कि वो किस चीज से मिलके बनी है। जिस चीज के मिलके बनी होगी दोस्तों उसके बहुत सारे लक्षण उसमें होते हैं। एग्जाम्पल देखो दोस्तों, अगर आपकी सॉइल लावा या अग्निय चट्टानों से मिलके बनी है ना दोस्तों, तो वो काली मृदा होगी। यानी अगर ऐसी स्थान पे अगर सॉइल का फॉर्मेशन हो रहा है जहां पे लावा या अग्निय चट्टान है तो वहां कौन सी मृदा बनेगी दोस्तों, काली मृदा बनेगी। लाल मृदा का जो निर्माण होता है दोस्तों ग्रेनाइट की चट्टानों से होता है, यानी जहां लाल मृदा का निर्माण हुआ होगा दोस्तों वहां ग्रेनाइट की चट्टानें मौजूद होंगी। फिर दोस्तों तीसरा कारण है वो है आपका जलवायु यानी क्लाइमेट। तो दोस्तों मृदा के निर्माण में जलवायु का बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रोल होता है और इसके कलर के निर्धारण में भी दोस्तों, क्योंकि दोस्तों भले ही आपकी जो काली मृदा है दोस्तों, अगर आप इसके एग्जाम्पल को समझना चाहें ऊपर वाले को, अब मान लो तो काली मृदा का निर्माण किससे हो रहा है दोस्तों, तो वो अग्निय चट्टानों से हो रहा है, यानी एग्नियस जो रॉक होती है उससे उनसे हो रहा है। अब मान लो जो अग्निय रॉक है दोस्तों, अगर उनको अगर आप राजस्थान में लेकर रखे हैं तो क्या दोस्तों आपकी काली मृदा का निर्माण होगा? बिल्कुल नहीं होगा, बल्कि वो टूट के रेत के रूप में बिखर जाएगी। तो दोस्तों Temperature भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होता है सॉइल के निर्माण में। इसका दूसरा एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहें तो जैसे अब मान लो दोस्तों ग्रेनाइट को कहीं ऐसे एरिया में रख जाए, जैसे बर्फ के बर्फीले एरिया में जाकर रखे आए दोस्तों, वहां क्या ग्रेनाइट से लाल मृदा का निर्माण होगा? बिल्कुल नहीं होगा। तो Temperature यानी क्लाइमेट भी काफी ज्यादा इसमें महत्वपूर्ण होता है दोस्तों। अब दोस्तों आता है कि मृदा के जो रंग होता है उसका निर्धारण कैसे किया जाता है। तो दोस्तों जो मृदा का रंग होता है उसके लिए मुंसिल कलर चार्ट होता है दोस्तों। ये मुंसिल कलर चार्ट जो होता है दोस्तों इससे निर्धारण किया जाता है। कैसे किया जाता है दोस्तों, ये चार्ट होता है इसमें क्या होता है, अलग अलग कलर होते हैं दोस्तों इस चार्ट में, और इसमें जो गोल एक सर्किल होता है जो दोस्तों आर पार होता है, यानी जो पेज होता है उसके आर पार होगा और उसके जो सर्किल है उसके आर चारों ओर दोस्तों कलर भरा होता है, अलग अलग कलर दोस्तों भरे होते हैं। जैसे ये सर्किल है, बीच में खाली होगा और इसमें इस तरीके दोस्तों बहुत सारे सर्किल बने होते हैं और इसमें दोस्तों अलग अलग कलर भरे होते हैं, ठीक। अब दोस्तों अगर आपको सॉइल का जो कलर पता करना है तो आप इस वाले जो पेज है ना, आप जिसके नीचे आपको लगे कि इस कलर से मैच कर रही है तो उसका सैंपल लेके जो आपको ये होल आप देख रहे हैं ना, इसके नीचे रखना। अगर वो होल से जो चारों ओर जो रंग भरा हुआ है बिल्कुल मैच कर जाए हंड्रेड परसेंट, तो वही दोस्तों सॉइल का कलर है। एग्जाम अगर अभी अगर आप नहीं समझे हो तो थोड़ा हम और आसान शब्दों में समझाते हैं। दोस्तों क्या होता है कि जो मुंसल कलर चार्ट होता है दोस्तों, उसमें इस तरीके से हॉल होता है, होते तो बहुत सारे हैं इसमें, इस तरीके से पूरे पेज में बना होता है और इसके चारों ओर होल के सर्किल होता है जिसमें अलग एक कलर भरा होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए दोस्तों मान लो इसमें रेड कलर भरा है, ठीक, और ये इसका होल है और इसमें रेड कलर है चारों ओर, ठीक। जैसे ही हम सैंपल को सॉइल के नीचे, इसकी जो होल है इसके नीचे लेके जाएंगे सॉइल को, तो दोस्तों अगर सॉइल रेड कलर से बिल्कुल मैच कर जाती है दोस्तों, वही उसका कलर है। तो इस तरीके दोस्तों जो soil Colour होता है उसका निर्धारण किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों हम देख लेते हैं soil water. ये हमारी लास्ट प्रॉपर्टी है, यानी मृदा जल। तो मृदा में उपस्थित जल को मृदा जल कहते हैं। मृदा का मृदा जल ही पौधों के लिए पानी का मुख्य स्रोत है, क्योंकि दोस्तों जो आपके पौधे होते हैं वो पानी लेते कहाँ से दोस्तों, जड़ों से ही लेते हैं। और दोस्तों जड़ें कहाँ होती हैं, तो दोस्तों सॉइल में होती हैं। और जो दोस्तों soil water होता है यानी जो मृदा जल होता है वो कहाँ उपस्थित होता है, तो दोस्तों मृदा में होता है, इसलिए उसको मृदा जल कहते हैं। यानी ऐसा जल जो मृदा में उपस्थित है दोस्तों, मृदा में उपस्थित है, मृदा पे नहीं, मृदा के ऊपर उपस्थित होगा तब उसको हम नहीं soil water बोलेंगे, बल्कि मृदा में उपस्थित है तो उसको दोस्तों soil water कहा जाएगा। यानी आसान शब्दों में कहा जाए तो ऐसा जल जो सॉइल में उपस्थित है या जो मृदा में उपस्थित है उसी को दोस्तों मृदा जल कहते हैं। दोस्तों सॉइल में जल उपस्थित होता है वो पौधों के लिए पानी का मुख्य स्रोत होता है। क्यों? क्योंकि हम आपको बता चुके हैं कि जड़ें जो होती हैं दोस्तों वो सॉइल में होती हैं और सॉइल से ही पानी को एब्जॉर्ब करती हैं। और दोस्तों soil water होता है वो तीन तरीके का होता है। पहला दोस्तों होता है गुरुत्वीय जल, फिर होता है केशिका जल यानी कैपिलरी Water, फिर होता है आर्द्रताग्राही जल। तीनों पे एक एक करके बात कर लेते हैं। दोस्तों पहला है गुरुत्वीय जल यानी ग्रेविटेशनल Water. दोस्तों ये गुरुत्वीय जल क्या होता है, आप ग्रेविटी से भी थोड़ा अंदाजा लगा सकते हैं। तो मृदा में अधिक मात्रा में जल आने पर जो जल गुरुत्वीय बल यानी ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण गहराई में चला जाता है, इतनी गहराई में कि जड़ उस जल का उपयोग नहीं कर सकती हैं, उस जल को प्राप्त नहीं कर सकती। देखो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि Water होता है वो हल्के हल्के रिस्क के नीचे जाता है। यानी अगर मान लो आपने किसी फील्ड में पानी प्रोवाइड किया तो उस फील्ड से पानी क्या होगा, थोड़ा थोड़ा करके नीचे जाता रहेगा दोस्तों। अब।
एक और आपकी जो दोस्तों जड़ें होती हैं वो ज़्यादा गहराई में तो होती नहीं है। मान लो दोस्तों ये 10 सेंटीमीटर की गहराई में है, ठीक, पौधे की जड़ें, और यह मान लो दोस्तों 20 सेंटीमीटर, सभी पौधे की जड़ें लगभग मान लो दोस्तों 20 सेंटीमीटर पे हैं। अगर पानी 20 सेंटीमीटर से बहुत नीचे चला जाए, तो 40 सेंटीमीटर पे दोस्तों यहाँ आ गया पानी, तो दोस्तों क्या पॉसिबल है कि पौधे की जड़ें यहाँ से पानी को ले पाएं? बिल्कुल नहीं ले पाएंगी, क्योंकि दोस्तों जो पौधे की जड़ें हैं वो वहीं से पानी को ले सकती हैं जहां तक वो फैली हुई हैं। तो दोस्तों ये पानी जो होता है ये ऐसा पानी होता है जो ग्रेविटी के कारण बहुत ज्यादा नीचे चला जाता है, तो ऐसे पानी को दोस्तों ग्रेविटेशनल Water कहते हैं। फिर है दोस्तों केशिकीय जल यानी कैपिलरी Water. तो दोस्तों हमने आपको पीछे भी बताया था कि यह सॉइल का दोस्तों कण होता है, उसमें क्या होता है, इसको नए पेज पर समझो दोस्तों। जो सॉइल का दोस्तों कण होता है उसमें 50% दोस्तों आपका ठोस भाग होता है, ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, Porosity बताया तब। और उसमें दोस्तों जो 25% एरिया होता है दोस्तों उसमें Water उपस्थित होता है, और 50% एरिया दोस्तों जो होता है सर उस, दोस्तों उसमें होता है एयर। अब दोस्तों ये जो 50% जो Water आपके सॉइल में उपस्थित होता है सॉइल कण में दोस्तों, यही होता है कैपिलरी Water, यानी वो जल जो मृदा के कण में उपस्थित होता है या मृदा के जल में पाया जाता है, उसी को दोस्तों बोलते हैं केशिकीय या कैपिलरी Water. और दोस्तों पौधे जो होते हैं वो इसी जल का उपयोग करते हैं। इसी जल का उपयोग क्यों करते हैं? क्योंकि दोस्तों देखो अब जब ये सॉइल का कण है, एक मिनट, ये सॉइल का कण है और जो मृदा होती है बहुत सारी सॉइल से मिलकर बनी होती है, तो जड़ें इस तरीके से मृदा में फैली होती हैं। जो जड़ें होती हैं दोस्तों फिर इसी वाले एरिया से जो इसका 25% में जो Water उपस्थित होता है इसी से जल को उठाती हैं। तो ये तो दोस्तों हो गया कैपिलरी Water. इसको आप चाहे नोट कर लेना कि जो कैपिलरी Water होता है क्या इसी का उपयोग पौधे करते हैं और बाकी किसी और जल का उपयोग नहीं करते। नेक्स्ट दोस्तों आर्द्रता ग्राही जल। दोस्तों आर्द्रता ग्राही जल जो है ये मृदा के कणों पर पतली परत के रूप में चारों तरफ रहता है। पौधे इस पानी का प्रयोग में नहीं ला पाते क्योंकि ये पानी अत्यधिक बल के साथ मिट्टी के कणों से चिपका होता है। देखो दोस्तों क्या होता है दोस्तों, ये आपके सॉइल का पार्टिकल है, ठीक, इसके अंदर लगभग 50% ठोस होता है और बाकी 50% Porosity हम बता ही चुके हैं। और दोस्तों जो सॉइल होती है बहुत सारे कणों से मिलकर बनी होती है। अब दोस्तों जो कण होते हैं ना, इनके चारों ओर बहुत पतली परत के रूप में एक पानी की परत पाई जाती है, बहुत पतली परत होती है दोस्तों। और ये इतनी ज्यादा मजबूती के साथ, इतनी ज्यादा फोर्स के साथ कण के साथ चिपकी होती है कि पानी इस, जो आपके पौधे हैं वो इसका उपयोग कर ही नहीं सकते हैं। दोस्तों ये पतली परत के रूप में जल कण के चारों ओर पाया जाता है दोस्तों, इसी को बोलते हैं दोस्तों आर्द्रता ग्राही जल। और जो दोस्तों आर्द्रता ग्राही जल होता है इतनी ज्यादा फोर्स के साथ चिपका होता है कि पौधे चाहकर भी इसका उपयोग नहीं कर सकते, इसलिए पौधे केवल कैपिलरी Water का दोस्तों उपयोग करते हैं। दोस्तों वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अगर ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिए। दोस्तों जाते जाते हम ये जरूर बोलेंगे कि ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों अगर आप पुराने क्वेश्चन पेपर को उठा के देखें तो कोई भी साल ऐसा नहीं छूटा होगा जिस साल में इससे संबंधित यानी जो आपकी मृदा के जो भौतिक गुण हैं उनसे संबंधित क्वेश्चनों को दोस्तों नहीं पूछा हो। दोस्तों इसी के साथ हम अब चलते हैं और आपसे मिलेंगे एक नई वीडियो में।